सामुदाइक स्वास्त केंद्र में होगी अब बेतर इलाज लोगों का सपना होगा श्राकार गुरुआर को चंदम की आरिवाशियों के लिए एक लंबे समय से चली आ रहे प्रतिक्षा खत्म हो दिया अब सामुदाइक स्वास्त केंद्र जरजर भवन में नहीं बलकी करोडों रुपईया खर्च कर बनाई गई आलिशान एक नए भवन में सामुदाइक स्वास्त केंद्र का संचाला में होगा जिसका सुभारम चास अनुमंदल पदाधिकारी ससी प्रकास सिंग वा सिबिल सर्जन डौक्टर असोग पाठक ने सामुदाइक स्वास्त केंद्र में चिकिसा सेवा का सुभारम किया SDM ने पूरे नौ निर्मित भवन में बनाये गए वाडों, OPD, लेवर रूम, एक्सरे रूम, इस्तरी एवं प्रसुती कक्ष समेथ सभी रूम की बारिकी से जाच किया स्वास्त केंद्र को सुचारू और ब्यौस्तित रूम से चलाने के लिए चिकिसा प्रभारी डौक्टर स्रीनात को कई दिशा निर्देश दिये मौके पर SDM ने कहा कि चंदन कियारी की जनता के लिए आज का दिन एतिहासिक दिन है दस बरसों से कतिछा रत भवन में जनता को सानुफित करते हुए अब इस नए भवन में बेहतर चिकिसा सिवा का लाभ मिलेगा यहां कई अत्याधोनिक उपकरणों के माध्यम से जाच वा इलाज किया जाएगा बहुत सारे उपकरण जो रूम में लगाए गए हैं कुछ उपकरण बाकी हैं वो एक दो दिन में लगा दिये जाएगे अब चंदन कियारी समेट आस पास के लोगों को बेहतर इलाज के लिए दूर जराज जाना नहीं पड़ेगा यहां ही लोगों को अच्छे स्वास्विहा मिलेंगे उन्हेंने कहा कि पुराने जरजर भवन में आज से पूरी तरह से स्वास्वा को बंद कर दिया गया तका नए भवन में लोगों को स्वास्ट समभनधी सारे उपड़ा मिलना प्रारंभ हो जाएंगे इसके लिए चंदन कियारी CECC के टीम द्वारा साली ब्योस्था की जा रही है वहीं सिविल सर्जन ने चिकिसा प्रभारी को स्वास्त संबंधी कई किप्स दिये कहा कि अब सही मायने में चंदन कियारी के जंता को बेहतर इलाज मिलेंगे उन्हें ने कहा कि चिकिसा प्रभारी को मारीज्यों का बेहतर इलाज के लिए दिशा निर्देश दिये इससे पुर्व SDM ससी प्रकास सिंग सिविल सर्जन डौकर असोग पाठक प्रमुख हर्शिता रजवार वा अन्य ने शामुदाई स्वास्त किंद्र परिशाने दिक्छाड ओपन भी किया मौके पर विधायत पतिनिधी बिनोध गुराई प्रमुख हर्शिता रजवार शांसत पतिनिधी निमाई लाग महथा प्रखंड कॉंगेस अध्यक्ष द्यवासिस मंडल भिरंची महथा कार्जपालत अभियंता पंकज कुमार जीला अभियंता हरिदास गौतम महथा समेप अन्मी लोग उपस्थित थे सोना न्यूट चंदन क्यारी से ग्योंकेस मिस्ट्रा की रिपोर्ट का दीन जो है वो चंदन क्यारी प्रखंड के लिए जो है काफी अतिहासिक है क्योंकि यहां पे पिछरे दस वर्सों से जो हॉस्पिटल बन रहा था सीएसी वो आज सुभार कि सारी जो तैयारियां है वो कर ली गई है और आने वाले एक सी दो दिन में पूरी सुनिशित तरीके से जो है सारी वेवस्थाएं यहां पे कायम हो जाएंगी और सारी सुभिधाय चिकितिक जो है वो दे दी आएंगी कुछ एक ठूटिया है जिसे खास करके फुजूब कर जो है वो पहले से खराब थी उनकी अभी हम लोगों ने हमारे साथ सीए साहब भी आए हुए थे उनसे हमने डिस्क्रशन किया है कि जल से जल कैसे उसको हम लोग ठीक कर ले इसके अलावा जो है सलक का जो एक इस्शू है उसको भी हम लोग कर रहे है ताकि आल वेदर रोड जो है वो कनेट करें और मुझे नहीं लग रहा है कि कोई अब दिक्कत आने वाली है जल से जल सम लोग स्विता मुहाल कर लेंगे